Hello everyone, welcome to Achiever Academy. Achiever Academy के इस वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है कि बहुत बहुत अच्छे होंगे। प्यारे दोस्तों, आज TGT का एग्ज़ाम हुआ था, उसमें जो Haryana GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे गए थे, Haryana GK और के साथ करंट अफेयर, उन्हीं को मैं आप लोगों को अभी पढ़ाने वाला हूं। आइए समझाता हूं आपको क्या था ये पेपर। वैसे आप लोगों को ये अगर मन में सवाल आए कि सर ये पेपर था कैसा, मतलब पेपर इजी था, मॉडरेट था, किस लेवल का था, तो पेपर बिल्कुल इजी ही था, कोई ऐसा बहुत ज़्यादा मुश्किल वाली बातें कुछ नहीं थी। इजी टू मॉडरेट कह सकते हैं हम लोग। तो अगर मैं अपने इस सब्जेक्ट Haryana GK की बात कर रहा हूँ उस लेवल की, बाकी आप अपने सब्जेक्ट को खैर देख ही सकते हैं किस लेवल का आपने पढ़ा है, कितनी आपने तैयारी की है। और ये रूल तो खैर सब पे ही अप्लाई होता है कि आपने कितनी तैयारी की है। इजी तो एक्चुअली यूँ हो सकता है ना, वही बात है कि मैंने अगर पढ़ रखा है तो मेरे लिए तो इजी है, अगर मुझे नहीं आता या मेरे आगे कभी वो सवाल आया ही नहीं है तो मेरे लिए थोड़ा टफ हो जाएगा वो। पीवाईक्यू कभी आए हैं सर? हाँ, इस पेपर में पीवाईक्यू भी पूछे गए हैं, बहुत सारे पेपरों के सेम सवाल ही रिपीट हुए हैं। जैसे कि आपके आगे फिलहाल ये क्वेश्चन जो दिखाई दे रहा है वो सेम सवाल ऑलरेडी पेपर में पूछा जा चुका है, क्योंकि 2010 के कॉमनवेल्थ का क्वेश्चन है ये, और इसमें पूछा था 2010 के कॉमनवेल्थ में किसने सबसे पहले गोल्ड मेडल जीता था। तो इस सवाल का जो ठीक आंसर था वो गीता फोगाट था। हालांकि साक्षी मलिक ने भी जीता है, पर वो इस बार जीता है, इस बार यानी कि 2022 का जो कॉमनवेल्थ हुआ है ना उसमें जीता है, बर्मिंघम के अंदर जो कॉमनवेल्थ हुए हैं ना वहाँ पे कॉमनवेल्थ इस बार हुए थे 22वें। आगे होने वाले हैं कब? आगे होने वाले हैं 2026 में होने वाले हैं विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में, और उसके अंदर कुश्ती ही नहीं है, ठीक है। और एक बात और याद रखना आप लोग कि 2010 का जो गेम हुआ था वो दिल्ली में हुआ था, तो करके भी इसके सवाल बन सकते हैं। 2014 का ग्लासगो में हुआ था, 2018 का है वो हुआ था गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया। हर चार चार साल बाद में ये गेम होते ही हैं। फिर एक सवाल आपसे पूछा था, ये तो खैर आपका रोड सेफ्टी से रिलेटेड है, ठीक है ना, अगेन रोड सेफ्टी का क्वेश्चन है। आ, ये एक क्वेश्चन था आपका कि राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है। हमने गवर्नर जब टॉपिक पढ़ा था उसको इसी तरीके से ही हमने पढ़ा था, एकदम सिंपल सवाल हमने ये करके पढ़ा था कि Haryana राज्य का बजट कौन पेश करता है, Haryana राज्य के अंदर जब भी गवर्नमेंट बन के आती है तो पहला जो भाषण होता है वो किसका होता है, संवैधानिक प्रमुख कौन होता है, या जो आपके लोक सेवा आयोग है उसके अंदर जो भी अपॉइंटमेंट की जाती है वो किसके थ्रू की जाती है, यूनिवर्सिटी के जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है उसको छोड़ के बाकी यूनिवर्सिटी के चांसलर और इसके अलावा जो है उन यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर वो कौन नियुक्त करते हैं। तो सभी बात हमारे पास में राज्यपाल जी की थी। Haryana में करंट राज्यपाल चल रहे हैं, उनका नाम बंडारू दत्तात्रेय है, 18वें राज्यपाल है, तेलंगाना से है, हैदराबाद में जन्म हुआ था उनका 1947 के अंदर।
अगली बात हम करते हैं तो Haryana में बायोमास प्लांट कब स्टार्ट हुआ था? तो Haryana राज्य के अंदर बायोमास प्लांट आपसे पूछा था, ये साल 2013 का है, या महेंद्रगढ़ के अंदर स्टार्ट हुआ था, ठीक है ना, ये याद रखना आप लोग, महेंद्रगढ़ महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर स्टार्ट हुआ था ये साल 2013 के अंदर। इसका अगला जो आपका पेपर में क्वेश्चन आया था वो ये था कि Haryana का पहला सामुदायिक रिजर्व साइट जो है ना ये कहाँ पे है, यानी कि where is the Haryana first community reserve site. Community first reserve site जो है ना Haryana के अंदर पहली इन्होंने पूछी है। आसान सवाल था ये भी, और इस सवाल का ठीक आंसर था थाना। थाना गांव जो है ना ये कहाँ पड़ता है सर? थाना गांव पड़ता है Haryana के कुरुक्षेत्र के अंदर, कुरुक्षेत्र के अंदर ये गांव पड़ता है और 2017 में बनी थी और टोटल 100 एकड़ इसका एरिया है, ठीक है। ये क्वेश्चन आसान इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी ये पीवाईक्यू क्वेश्चन ही है, ऑलरेडी पहले भी पूछा जा चुका है, इसलिए आसान है। जिसने थोड़ा बहुत पीवाईक्यू पढ़ा है उसके लिए आगे ये सवाल आया ही था। इसके अलावा ये एक आपका ईवीएस का क्वेश्चन था, और हाँ ये एक सवाल, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, मैं यहाँ पे हल्का सा इसमें कंफ्यूजन में ही हूँ आंसर में। देखो इन्होंने पूछा था कि इनमें से कौन से सही है। फर्स्ट स्टेटमेंट दी है कि there are total 56 जजेस इन द हाई कोर्ट, उच्च न्यायालय में कुल छप्पन न्यायाधीश है। यहाँ ही एक स्टेटमेंट में कंफ्यूजन इसलिए है क्योंकि इसमें करंट अफेयर ये था, 16 अगस्त की बात है, 16 अगस्त 2022, यहाँ तक इसमें टोटल 57 न्यायाधीश है। वैसे इसमें मैक्सिमम तो कितने हो सकते हैं, मैक्सिमम तो 85 हो सकते हैं, ठीक है ना, 64 परमानेंट और 21 जो है ना टेम्परेरी। लेकिन करंट के लिए बात की गई थी तो करंट के लिए है 40 परमानेंट है, प्लस में 17 जो है ना अनदर है ही है। तो अब इन्होंने छप्पन लिख दिया। अब हम ये भी नहीं कह सकते चलो सर छप्पन सत्तावन तो बिल्कुल बराबर बराबर है। अब देखा जाएगा आंसर की क्या आंसर मानती है। हाँ दोनों स्टेटमेंट बाकी ठीक है, रविशंकर झा है पंजाब एवं Haryana हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश है, और ली कार्बुजियर ने इसका डिजाइन तैयार किया था। तो एक्चुअली आंसर में ना दो और तीन भी दे रखा है और ऑप्शन ये भी दे रखा है। अगर वो पेपर पुराने की बात कर रहा है, थोड़ा पुराना मान के चल रहा है तो, तो आंसर देखो डी ठीक है, कोई इश्यू नहीं है। लेकिन वो करंट अफेयर से रिलेट कर रहा है तो यहाँ पे आंसर फिर बी बन जाना चाहिए। देखा जाएगा आंसर की में क्या ठीक रहेगा, आप कोई ऑब्जेक्शन भी नहीं लगा सकते ऐसा कि क्योंकि इन्होंने कुछ ऐसा मेंशन नहीं किया है कि इस तारीख तक बताइएगा, 16 अगस्त बताइए, 18 अगस्त बताइए, ठीक है। खैर अगला सवाल आपका आता है यहाँ पे कि आ, ये सवाल क्या है, ये करंट अफेयर का है। अगर आप रेगुलर करंट अफेयर देखते हैं, मेरे ही पढ़ते हैं, डेली सुबह पाँच बजे वाली वीडियो को पढ़ते हैं, तो ये मैंने आपको कई बार पढ़ाया है और खुद ने भी आपने बहुत अच्छे से खैर पढ़ लिया होगा। First atomic plant in North India, तो ये इसका ठीक आंसर रहेगा गोरखपुर, ठीक है ना। गोरखपुर ये कहाँ पे पड़ता है, एक तो गोरखपुर यूपी वाला, लेकिन ये Haryana के फतेहाबाद के अंदर है, ठीक है ना। और एक बात और याद रखना, इसका जो उद्घाटन किया था, स्टार्टिंग जो इसका किया गया था ना, वो किया गया था हमारे पूर्व प्रधानमंत्री जी मनमोहन सिंह जी के द्वारा, ठीक है। इसके बाद में ये क्या है भैया, solar energy is received by the earth. अच्छा ये तो आपका ईवीएस का वैसे रेडिएशन इसका ठीक है। <clears throat> अगला सवाल आपसे पूछा है, आ, ये भी क्या है, ईवीएस का ही है कि कांच के बर्तनों में पानी को हम क्यों नहीं रखते रेन वाटर को, क्योंकि वो पीएच वैल्यू के साथ में जो है ना कंटेनर क्या इफेक्ट करते हैं पीएच वैल्यू को, एक्चुअली सी था इसका, ठीक। चैत्र चौदस, ये Haryana Gk का रहा। चैत्र चौदस का मेला, ये क्वेश्चन भी इजी है, बहुत बार रिपीट हुआ है, एज इट इज क्वेश्चन, ये कुरुक्षेत्र इसका ठीक आंसर है। मनोहर ज्योति, ये सवाल भी हमने कई बार योजनाओं में पढ़ा है और इसके अलावा ये क्वेश्चन पी वाई क्यू ही है। मनोहर ज्योति योजना लोगों के घरों के ऊपर सोलर प्लेट प्लेट लगाने से है, ताकि वो एक तो बाहर का बिजली का बिल उन्हें ना भरना पड़े और इसके अलावा वो सरकार को भी बिजली बेच पाए। ये है घरेलू सौर ऊर्जा बनाने से संबंधित, सी ऑप्शन इसका ठीक था हमारा। ये तो एकदम इजी सवाल था, सभी रेवाड़ी के हैं, बाकी छोड़ के नू एक जिला ही अकेला, तो एकदम इजी सवाल हुआ है। तो आ, ये क्या था, लाल हरा पीला, ये खैर था रोड सेफ्टी से, लेकिन ये बहुत ही इजी है, कॉमन सेंस वाला सवाल कि तीन कलर की बत्तियां जो होती है आपकी। इसके बाद में ये भी ईवीएस का सवाल आता है, ये Haryana Gk श्रवण कुमार, एकदम इजी सवाल था, सोनीपत, ठीक है ना, डी ऑप्शन। इसके अलावा ये आपसे पूछा है, ये भी एकदम इजी सवाल है, पहले ये भिवानी में आता था, वर्तमान में कहाँ पे है, वर्तमान में चरखी दादरी में हिलता हुआ पत्थर। मेरे हिसाब से जिसने भी Haryana Gk पढ़ना स्टार्ट किया है, जो भी है, एकदम बेसिक सवालों में से एक है। ये 2016 के पेपरों में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, 16 में भी आया था, 17 के एक पेपर में भी मैंने देखा था इस सेम सवाल को, तो समझ के देखो कि आप ये पी वाई क्यू को ही उठाया गया है तकरीबन। तो इसके बाद में ये तो आपका ईवीएस का था, अगेन ईवीएस का सवाल है, ईवीएस का सवाल है ये भी आपका, ठीक है ना। लोक नृत्य, ये भी एक इजी सवाल है क्योंकि बाकी ऑप्शन जो है ना बहुत ही अलग अलग दे रखे हैं। धमाल आपने बहुत बार सुना होगा कि Haryana राज्य का वो नृत्य है, और इस नृत्य की बात में बात करें तो ये धमाल नृत्य महाभारत काल से चला आ रहा है, जो पुरुषों के द्वारा अकेले किया जाता है। जिसने भी बिहू लगाया पता नहीं क्यों ही लगाया होगा, बिहू तो आसाम का है, ये तो बहुत ईजी सवाल था। खैर इसके बाद में बात करते हैं कोटला हिल्स। कोटला हिल्स पड़ती है जी नूह के अंदर, ठीक है ना, कोटला हिल्स पड़ती है नूह डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ठीक है। इसके बाद में था कि Haryana के प्रथम उर्दू राज्य कवि, उर्दू राज्य कवि Haryana के थे लाला अनूप चंद आफ्ताब। लाला अनूप चंद आफ्ताब याद रखना, इनका जन्म जो है ना वो हुआ था 1897 के अंदर हुआ था, Panipat के अंदर हुआ था, ठीक है ना। एक पेपर इवनिंग शिफ्ट में इससे रिलेटेड और क्वेश्चन पूछ रखा था, एक्चुअली उर्दू से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन और था आपका, ठीक है। इसके अलावा ये ये क्वेश्चन भी इजी था वैसे, नॉइस इफेक्ट के बारे में पूछा था, लाउड नॉइस जब होता है तो बाकी ऑप्शन पॉजिटिव थे, एक ही ऑप्शन अलग दिख रहा था, तो आंसर इसका ये लग जाता टिनिटस, ठीक है। एम ये तो मोटर व्हीकल एक्ट 1988 था, ठीक है ना, ये भी आपको पता होगा, अंग्रेजों के टाइम में सबसे पहले 1914 में आया था, फिर उसको बाद में मॉडिफाई किया गया 1939, फिर मॉडिफाइड किया गया 1988 और 1 जुलाई 1989 को लागू कर दिया गया, ठीक है ना। तो बी ऑप्शन सही था इसका।
इसके बाद में क्या है कि भारत, ये भी एक ईवीएस का है, खैर इसका आंसर सॉइल मिट्टी संरक्षण होगा, ठीक है। अगला है आपका कि निम्न में से Haryana के, अच्छा ये जयंती आर्कियोलॉजिकल, अच्छा जयंती देवी नगर किसको कहते हो? जींद को कहते हो, Haryana का हृदय, यानी कि ऑप्शन नंबर ए ठीक है इसका हमारा। Haryana सरकार के द्वारा संत शिक्षा रविदास सहायता, संत शिक्षा रविदास सहायता एक योजना है और ये स्टार्ट की गई है किसके लिए? छोटे कारीगरों के लिए, छोटे कारीगरों को सिखाने के लिए, काम सिखाने से संबंधित। ये आपने डेली करंट अफेयर में पढ़ा होगा सेम, अफ्रीका की पांचवी सबसे ऊंची चोटी रोहतास किलेरी इसके ऊपर चढ़े थे, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का ठीक है, ठीक है। चलिए एक तो हमारे पास में ये पेपर था, और हमारे पास में क्या पेपर थे, और हमारे पास में आ, ये तो ठीक है, ये तो सेम ही है क्या, ठीक है। एक पेपर ये दिख रहा है मुझे, हाँ जी, ये ये भी आपका करंट अफेयर का ही क्वेश्चन था। मैंने एक दिन, आपने अगर मेरी क्लास को देखा हो तो मैंने एक दिन पढ़ाया था, 2006 से लेके सारे ही साल बता दिए थे, ठीक है। तो Haryana सरकार ने 2023 को किस रूप में मनाया है? अंत्योदय आरोग्य वर्ष के रूप में, ठीक है ना। ये तो ईवीएस का हो गया आपका। इसके बाद में ये भी ईवीएस का, वैसे बेंगलुरु ठीक है इसका, ठीक है ना। और हाँ ये रहा Haryana. वर्तमान Haryana ब्रिटेन के ईस्ट इंडिया कंपनी के नियंत्रण में कब आया था? 1803 में आया था, ठीक है ना। इसके बाद में प्रसिद्ध उर्दू कवि, देखो आया ना उर्दू का सवाल, अल्ताफ हुसैन हाली का संबंध Panipat से है, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी ठीक है। Haryana की ये यूनिवर्सिटी है, एचएयू है, Haryana एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है। सुकन्या योजना 2015 की है, ठीक है ना। इसके अलावा किसान का मित्र केचुआ हो ही गया आपका, ठीक है। इसके अलावा बीमा थर्ड कम से कम तो खैर होना ही चाहिए। और Haryana जीके का कहाँ पे है? वर्तमान Haryana में कुल <clears throat> उपमंडल कितने हैं? अगेन ये क्वेश्चन एक डाउट का है, क्योंकि वर्तमान Haryana के अंदर उपमंडल है 82, ठीक है ना, बयासी है आपके। और पहले की बात की जाए तो थे ये चौहत्तर आपके, ठीक है ना। सितंबर 2022 की बात है, सितंबर 2022 के अंदर जो है ना वो आठ नए जुड़ गए थे, तो चौहत्तर और आपके आठ जोड़ोगे तो बयासी हो जाएंगे, ठीक है ना। तो इन्होंने ना तो चौहत्तर दिया ना ही बयासी दिया, और ऑप्शन में तिहत्तर अब आएगा कि नहीं आएगा क्या ही कहा जा सकता है, क्योंकि एक्चुअली तो चारों ही ऑप्शन ठीक नहीं है। वर्तमान में देखा जाए तो बयासी कहना चाहिए, एग्जैक्ट बयासी हो चुके हैं, सितंबर 2022 को गए हुए कई दिन भी हो गए, ये भी हालिया ही जुड़ते तो फिर भी चलो सोच लेते, चलो फिर भी आप ये ना देते तो 74 भी दे सकते थे। तो न जाने इन्होंने ऐसा क्यों दिया है। आर्थिक सर्वेक्षण में भी हालांकि इन्होंने चौहत्तर लिखा हुआ है, फिर भी खैर। इसके अलावा शिक्षार्थी ये तो नहीं है आपका, हाँ कौन सा गांव है Haryana का पहला ग्राम सचिवालय? तो ये हैबतपुर गांव है, ठीक है ना। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 2015 की है ही, ठीक है ना, एकदम सिंपल है। अच्छा, Haryana में तीज क्यों मनाते हैं? वर्षा ऋतु के आगमन के कारण। Panipat का तीसरा युद्ध सत्रह सौ इकसठ है, एकदम सिंपल सवाल थे, ठीक है। इसके अलावा जो आपका सवाल आता है।
और आपके सवाल तो Haryana GK के तो इस पेपर में है क्या? हवा सिंह का सवाल है। हवा सिंह जो है ना ये आपके मुक्केबाजी से संबंधित है, ठीक है ना। हवा सिंह मुक्केबाजी से संबंधित है, याद कर लेना। भिवानी के उमरावास के हैं, उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर इनका जन्म हुआ था। और आपका और आपका यहाँ पे योजना ये रही आयुष्मान भारत योजना, इसके लिए तहत पाँच लाख रुपए दिए जाते हैं, ठीक है ना। तेईस सितंबर 2018 को जो है ना इस योजना को स्टार्ट किया गया था, ठीक है। और आपका कोई इंपॉर्टेंट है? हाँ ये रहा। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को Haryana किस समिति के आधार पे बना था? सरदार हुकम सिंह के समिति के आधार पे, ठीक है ना। रैपिड मेट्रो की बात करते हो तो ये कब आई थी? दो हज़ार तेरह के अंदर। हालांकि आनी तो थी ये दो हज़ार बारह में, <clears throat> लेकिन चौदह नवंबर को दो हज़ार तेरह, चौदह नवंबर दो हज़ार तेरह को आई थी ये। Haryana उदय सीएनजी बस से रिलेटेड है, ठीक है ना। ये तो मोटर व्हीकल एक्ट नाइनटीन एटी एट हो ही गया, ठीक है। चलो आगे ये साइंस का पेपर आ गया आपका, ठीक है। अच्छा एक पेपर और भी था शायद, ये तो नहीं था, शायद यही पेपर थे। चलो ठीक है, चलो आपको मैं फिर सॉल्यूशन दूंगा, कोई और पेपर रहे तो आपके, ठीक है। Thank you so much dear.